आजकल बैंगन भिंडी का भाव देखा है, कामवली बाई की जबान की तरह बढ़ता ही चला जा रहा है, कुछ दिनों बाद सूंगने को भी नहीं मिलेगी, सोने से भी ज्यादा कीमती हो गई यह सबजियां, सोचती हूँ तेरी शादी में सोने की जगर सबजियां खरीदू, मा, हजान बार मैंने आपसे कहा है, शादी की बास करके पोर मत करो, हाँ हाँ बोर तो लगीगी न, बड़े होने की बाद मा को पूछता कौन है, ओफो मा, आपको इस वक्क गड़े मुर्दे उखारना जरूरी है क्या, खुशी खुशी जाओ न, मेरा मुर्द क्यों खराब उसकी पिछले मेंने शादी हुई, और पती के साथ वाशिंग मशिन चली गई, मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है, मेरे लिए दोनों एक जैसी ही है, मेरे नसीब में तो वाशिंग मशिन नहीं लिखी है, जब से टैब बुक पे उसकी 32 सी निकालीवी फोटो देखिए, आग लग गई मुझ में, अंगुठा चाब, घल से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई वाशिंग्टन, टैब बुक पे फोटो देखो उसकी, मा, शादी करके फॉरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी पिच्चिस अ बात पर आज आते हो, शादी, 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 शादी. भाई सब, आपकी शादी हो गई है? नहीं दीदी, आप तक कुवा रहा हूँ. मुझे देखो, मैं देखने में खुबसूरत हूँ ना? अब कैसे करें? क्या शादी? किसी मंदिर पर रोक लेना, हम शादी कर लेते है चल्दी से तेरी शादी का दिन आ जाए. आप ना ये ख्याली पुलाव पकाना बंद कर दी, जब मैं अतनी जल्दी शादी नहीं करूंगी. देख रच्चू, मेरी बात एकदम ध्यान से सुन. उमर निकल गए तो कोई नहीं पूछेगा. मैं शादी वले ब्रोकर से बात कर अच्छा बताओ, आप धोकला खाएंगी क्या? नहीं, सोडा जैदा होता है. तो टॉपिक क्यों चेंज कर रही है? आपकी बस रास्ते में कहीं रुकेगी नहीं. आपको जो खाना अभी खालो वर्णा भूके रह जाओगे. मेरी फिकर छोड़ो और अपनी शादी कर ले. प मान लो ना, कि मेरी शादी हो गई. रच्छू, ये खुश खबरी तुने मुझे पहली क्यों नहीं दी? तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए. मा, सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखना बंद करो. बिना ड्रामा के आपकी जिन्दगी नहीं चलती क्या? अ कर ले, सब कुछ ले लिया ना, ठीक से? अरे, मा, सिर्फ दो ही बैग है. कितना हुआ भीया? वे तो 70 है, लेकिन 100 दे दीजी. 100 रुपे क्यों दू? लगज भी तो रखा हुआ था, और यहां से खाली वापस जाना पड़ेगा. बैग सर पर उठा कर लाया है क्या? तीस रु होते हैं क्या? हाई, दिव्या, हाई, जब सब के घर जाने का टाइम हो गया तब तू आ रही है, कोई चाने वाला मिल गया था, क्या? वो सब छोड़ कुछ खिला दे, भुख से चान जा रही है. मॉम को छोड़ने गई थी, कुछ खाया नहीं. ये क्या है? अफकॉर्स, ते चुरू हो जा, पाथी नाइट, अच्छा आन्यूल पाथी है, मैं तो उस दिन घर पर सोओंगी. मैडम, बॉस आपको बुला रहे है, अर्जन काम है. हलो, सर, सुन्दर बोल रहा हूं, सियो के ओफिस है, सर आपका काम ख़तम कर दिया है. और रिटरंस तो फाइल नहीं किय बरबाद हो जाएगा, और उनके साथ हम सभी को जेल जाना होगा. ऐसा नहीं है, सर. ऐसा ही है. अच्छा, एक बात बताओ, इस वक्त तुम ओफिस में ही हो? नहीं, सर, मैं तो घर के तरफ जा रहा हूं. तो सीधा यूटन मरो, और ओफिस जाकर काम पुरा करो. ठीक है, सर, मैं वापस जाता हूं. आज जाह तक पूरा कर दूगा. मैं लूबी wow morning cheddar मेंग me वे का दोनी घंक हुआ है, से जब करेंगो.inde खि fireman मैं पर छूबू 22 करी लेज़, को बस दोनी applies to you." कि लुटें लुटें, कि लुट दुटेंगा। कि लुटेंगाा कि लुटेंग। हजुट साइब एक मिनट हो तमारा कुरियर है स्वारी हो प्रैक्टिस करोगे ये पापा आगाए कार्थिक ए पापा कैसा है मेरा बेटा तो आज स्कूल में क्या किया आज में मुर्गा बना था पापा फिर मुर्गा बने कितने अंडे दिया तुमने यहेट अज़ outros आज़तhma बाद भुर मुर्गे करने लगे हो मिरुंक Сब कीoms कार्थिक ये भी एक चप क्यों इस ध्रैल धनान आगारो ना न a कार्तिक के लिए एक अच्छा सा डे केर मिल गया है अगले हपते से भेज सकते हैं तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती है क्या उसे वह नहीं डालेंगे इसे डे केर में भेजने से आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है मैं कब तक ऐसे काम छोड़कर घर में बैठी रहू कार्तिक के पैदा होने से पहले मेरा अपना करियर था इस तरह सब को छोड़कर बैठना मुझे अच्छा नहीं लगता इससे तो अच्छा होगा कि तुम नौकरी छोड़कर घर में बैठ जाओ मैं कमा कर लाती हूं मुझे मत रोका करो पहले ही मेरा दिमाग खराब है थोड इसले नहीं जाना है चल अचला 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 दर्पासा खोलो प्लीज दर्पासा खोलो अचला आप में तम करके रख दिया है इसने रोज की छीक छीक स्थार्ट कर दो कर दो कर दो सुनाए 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 तेरी दाल कलिया नहीं वहां तो सूखा पड़ा हुआ मुझे देखते है इसकी हवा निकल जाती है समझ नहाता वह क्राइम रिपोटिंग कैसे करता होगा तो तू उसे प्रपोस कर दे कोई सादा नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाती करती है अचा सुनाए कबर्ड मिना एक रेट कलगा टॉप है वह बहुत लगी है आज ऑफिस वही बहन कर जाना तेरी लोट्री लग जाएगी लोट्री लगेगी? कैसे? मुझ पर भरोसा है मेरी बात मानेगी तो शादी भी हो जाएगी और बच्चे भी हलो रचना क्या हुआ चुकी हो गई? असल मैं अभी सबने बच्चों के नाम सोचने लगी थी अरे वाद तो मुझ से भी स्यादा फास्ट है तू सच में बहुत चालू है अच्छा मुझे अपडेट देती रहना हम ओके बाई और सुन रेटो पे लादा बाई बाफ जय झ польз क्या कर दो झ choices आपने नमबर नोट किये? महारानिया जल्दी कैसे आगी? आज कोई फैंसीरस कॉंपटिशन है क्या अच्छा नहीं लग रहा है? इडियेट्स हुआ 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 रचना रच रचना रचना मैं इस से बूल जाती हुआ हुआ आप मैं चलता पर मुझे अर्टिकल पूरा करना हुआ काम पहले है काम स्या स्या काम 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 सर कॉफी थैंक्स यह रही तुम्हारी कॉफी थैंक यू तो तुम वडोद्रा से हो ना? नहीं मैं मुंबई से हूँ अभी जस्ट सिक्स मन्स पहले शिफ्ट हुई हूँ अच्छा बच्चा कॉनसे स्कूल जाता है? वाट? रियली? क्या मैं तुम्हें सच में एक शादी शुदा औरत जैसे दिखती हूँ? नहीं नहीं तुम संसकारी लगे इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी मैं समझ रही हूँ तुम ये जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं? अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा तुम्हारा तीसरा बच्चा किस क्लास में पढ़ता है? मैं तुम्हें शकल से तीन बच्चों का बाप दिखता हूँ क्या? और क्या? क्या है यर कुछ भी? वैसे फैमिली शुरू करना तो चाहता हूँ पर वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ पर जो नहीं खाता है वो जिंदिगी भर बच्चताता है अहाँ, एक पसंद आय थी पर वो किसी और के निकली क्या करे? तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं इंट्रिस्टिंग तो बताओ, तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी? मुह से बद्बू आती थी क्या? मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं अच्छा एक है जिसे मैं पसंद करती हूँ लेकिन उसे आज तक मैंने बताया नहीं अच्छा, तुम डर किस बात काई, कर दो प्रपोस हाँ देत्या, एक लड़की होकर मैं उसे प्रपोस करूँ मैं इतनी भी स्चुपेड नहीं हूँ लो, सैलरी के टाइम पर आदमी हो जितनी सैलरी चाहिए लेकिन प्रपोस के टाइम पर लड़की बन गई कौन मैं? अच्छा? क्या? अगर ऐसी बात है तो मैं उसे ज़रूर प्रपोस करूँगी मेरे एडिटर का मेसेज है मुझे बहुत सारा काम है बाद में मिलें क्या? हाँ, हाँ, कोई बाद नहीं रचना हम? ज़रा सुनो मेरे एडिटर ने मुझे एक मुवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे तो मैं उसे ले जा सकता हूँ तुम क्राइम दिपार्टमेंट में हो ना? तो तुम्हारा मुवी रिव्यू से क्या लेना देना? वो एक क्राइम मुवी है आचा तो अगर मैं ये कहूं कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ तो आइम शूर तुम्हें कोई अइतराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं ओके बाई ये लड़की तो बहुत फास्ट है उचसे भी दो कदम आगे है तुम्हारा ड्रस वाके लग्की है हलो डिटेल्स लिगिए नम सुन्दर गाडी मोटर साइकल और उनकल फ्लैटनम्र है वाँ सेक्ड़ बत्ताँ टाइम क्या होँ है साड़ा किया मेडम सुन्दर का फ्लैट कहाँ पर है है पहले सीधा जाने का पछी गाड़न आएगा फिर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ हुआ है हुआ है फिरा देशित्स उर्स कारो जैंप कर दो जो श्रॉब जो पिरू में पुम्हें बॉरूहें, है? भाइए, है? बॉर्सक्ति एड़ा दो में बॉर हुआ है। एड़ु क्या दो जाएए पूरु़ हुआ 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 हुआए तो पूरी मूवी देखेंगे कम से कम सब्टाइटल नहीं देखना पड़ेगा सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चले गई अगर मेरे पस्तक्या होता तो मैं वहीं सो जाती इससे कहीं ज्यादा अच्छी हॉरर फिल्म्स होती है लगता है तुम्हें हॉरर फिल्म्स बहुत पसंद है अपकोर्स पसंद है तुम्हें नहीं पसंद पता नहीं पता नहीं इससे क्या मतलब मतलब मुवीज में जो दिखाते हैं वो भूत, पिशाच, आत्माएं अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं मेरे हिसाब से तो होती है जैसे दिन होता है तो रात होती है जैसे अच्छाई होती है तो बुराई भी होती है उसी तरह positive energy के साथ साथ negative energy भी होती है जिसे हम भूत, आत्मा या पिशाच के नाम से जानते हैं अब journalist ने कहा है तो कोई ना कोई सच्चा है तो जरूर होगी इसमें इसका मतलब तुम्हें भी इन बातों में थोड़ा बहुत विश्वास है नहीं मतलब ना ही मैं कहता हूँ कि नहीं है और ना ही मैं बिलीव करता हूँ आदित्य उधर देखो वाइट साडी में एक औरत उसके बाल खुले हुए हैं उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है वो सामने से आ रही है हाँ देखी क्या खूबसुरत है यार तुम ज़रा उतर जाओ मैं उसी ले जाते हूँ आदित्य तुम भी बाकी लड़कों कितरा चांस मारे हो ना क्या मतलब लड़की को पीछे बिठाया नहीं कि ब्रेक बाढ़ना शुरू ताकि लड़की और करीब आ जा है अलो बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है और वैसे भी ये बाइक मेरे भाई की है विरासत में मेरी है क्या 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 मुवी के लिए थांक्स I had a really boring time अच्छा मुझे एक बात पूछनी थी आज तुम्हारा बर्दे है क्या नहीं मेरा बर्दे नहीं है क्यों नहीं मतलब इतनी अच्छी ड्रेस पहनी है नहाद होकर सच धच के आई हो ना इसलिए तुम्हें क्या लगता है कि मैं रोज नहाती नहीं हूँ अच्छली तुम आज बहुत अच्छी लग रही हो रचना मतलब तुम मुझे रोज थ्यान से देखते हो अब क्या करूँ मैर्यम पीशा ही ऐसा है क्राइम रिपोटर जो हूँ इसका मतलब तुम दूसरों को भी तारते रहते हो हां नजरें सिर्फ उसी को देखती हैं जैसे देखकर सुकुन मिले अच्छा फ्लोटिंग ब्रेक लेगाते हैं कल ऑफिस में मिलते हैं बाइ अलो ओ मैडम यहां पर आईये यहां पर एविंग में बी टू फ्लाट कहां पर है वो मेरा फ्लाट है ओ ज़रा दो मिरिट रुकिये सर हम जिस लड़की की तलाश करें थे वह यह लड़की है हम रशने तुम्हारे ही नाम है मैं ही रशना हूं बात क्या है सर्थ? एक घंटे पहले तुम्हारे फोन पे फोन किया था उठाया क्यों नहीं? अच्छा वो आपका कॉल था मेरा फोन क्यों नहीं उठाया? मैं मैं सिनेमा हॉल में थी सिनेमा अभी तुम कुछ इसने ड्रॉप किया? कौन था वो? सर हुआ क्या है? आप यह सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैं पुछा कौन है वो? मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है? सॉरी मैं जवाब नहीं दूँगे आखर यह सब क्या चल रहा है गाड़ी में बैठो पुलिस स्टेशन में समझाता हूँ लेकिन सर मैं आप लोगों के साथ क्यों आओं? आप रॉंग अड्रेस पर आएं, प्लीज चेक कीजिए हम रॉंग अड्रेस पर आएं, हां? यह तुमारा ही नमबर है ना? हां मेरा है चुप चाब गाड़ी में बैठो, तमाशा करने की ज़रुवत नहीं है वरना लोग अपने फोन पे वीडियो बनाकर इंटरनेट पे डाल देंगे वो चलेगा तुम्हें? बाकी बातें पुलिस स्टेशन में बैठ के करेंगे बैठाओ, चलिए चलिए गाड़ी में बैठाएं यह सर, यह चल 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 अंदर बैठ आपको कोई गलत फैमी होई है सर, सर, प्लीज मुझे जाने दीजिए आपको बात में बता चलेगा सर से कहो लड़की मिल गई है, हम लोग स्टेशन आ रहे है इसका फोन क्यों नहीं लिया, फोन शिनो इससे सर, सर, प्लीज आप ऐसे क्यों करें, सर अधिया ओफिस, यह तरह बस्रेंट है ना यह वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है, एक यूनिट भेजो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगड़ा हुआ था सर अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं था सर, तो फिर कल रात को जब वो ओफिस से घर लोटे और डिनर के लिए बैठे तो मैंने कहा कि अब मैं जॉब के लिए अपलाई करने वाली हूं इसी बात को लेकर हमारे बीच जगड़ा हुआ, वो बहुत हुस्से में थे, फिर मैंने खुद को बेडरूम में बंद कर लिया जॉब, कैसी जॉब, कहां अपलाई किया था मैंने अभी तक कुछ प्लान नहीं किया था सर, सिर्फ अपलाई करने की बात गही थी और इसी बीच, इसी बीच ही इस सब हो गया खुद को समभालिये, हम आपके साथ है, कमला एक लास पानी लेकर आगो पानी पीचे, आपको बड़े सापने अंदर बुलाया है चल जल दी चल सर अंदर ही है ना, अंदर ही है सर सर आवो फाइल्स लेकर आप आराम से भीचे सर यह रचना है, एंट्री गेट पर इसी के साइन थे आखिर यह सब क्या चल रहा है सर, मुझे यहां किसली लाया गया है सर, सुंदर से मिलने आच हो करे आई थी देखी मेरी बात का बुरा मतमालिए, क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था, अगर था तो बताईए आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं सर इस लड़की को पहले कभी देखा है, जानती है इसे, जान से देखे बताईए नहीं सर ये लड़की दोबहर को आपके घर पर गई थी, और हम नहीं जानते क्यों कौन हो तुम, और क्यों गई थी मेरे घर पर ये कौन है सर, आखिर ये सुब क्या चल रहा है, देखे मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा आपका मतलब है कि उनका इस लड़की के साथ अव्वेर है देखे, रोईये मत, अब आप भेर जा सकती है, सुबह तक हमें पूरी जानकारी मिल जाएगे कमला, किसे को भेज़ कियने घर तक छुड़वा दो ठेक है, सर प्रभाकर, इसे अंदर बठाओ आए आओ, चलो खुद को समा लिए अंदर आओ मैंने उदर ने, यहां बैटो प्रभाकर? सर कौन है यह? वो सुन्दर केस की सस्पेक्ट है, सर ओ सर क्या कर रहे हो तुम? किस की फाइल तेयार कर दा था अभी छोड़े इसको, मेरे साथ आओ लेकिन सर सर, आप लोगों को जरूर कोई गलत पहमी हुई है मैं जो पूछू उसका सही सही जवाब दो सुन्दर क्या क्यों गई थी? कौन सुन्दर सर? प्रभाकर, रेजिस्टर दो ये नाम और फोन नमबर तुम्हारा ही है न? जी हाँ सर दोपहर सड़े 11 बज़े तुम वहाँ क्यों गई थी? सर, मैं वहाँ जरूर गई थी लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूं सर आप यसे मुझ से क्यों पूछ रहे हैं? इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हमसे ही सवाल पूछ रही हो जादा भूली मत बनो, जर फोटो देना देखो, आज शाम को जब हम उसके फ्लैट पर पहुंचे तो वह इस हालत में था अब बताओ, क्यो मारा तुमने इसे? सर, मैंने उसे नहीं मारा मैं उसके घर गई थी, मैंने डोरबल बजाई, जवाब ना मिलने पर मैं वहाँ से वापस आगी, that's it अगर तुमने उसे नहीं मारा तो फिर किसने मारा? सर, मुझे नहीं पता किसने मारा यही तो हम भी जानना चाहते हैं, किसने मारा उसे? सर, सर, मेरी बात का यकिन कीजिए, मेरा इस केस से कोई लेना देने नहीं है सर तुम वहाँ गई क्यों? असल में सर मैं एक रिपोर्टर हूँ और टाइमस अफ इंडिया के लिए इंटरजिशिप कर रही हूँ अपने जॉब के लिए मैं एक स्टॉरी लिख रही हूँ, उसी स्टॉरी के सिलसले में मैं सुन्दर से मिलने गई थी ऐसी स्टॉरी? और सुन्दर के साथ उसका क्या संबद? अब क्या बताओ, सर? बताओ! सर, आरके पुरम फ्लाइवर पर मैं एक आर्टिकल लिख रही हूँ उस फ्लाइवर पर डिवाइडर ब्लॉक्स रखे हुए, सर ट्राफिक चैम से बचने के लिए लोग उन डिवाइडर ब्लॉक्स को खिसका कर वहां से यू टरन ले लेते हैं और चब वो चले जाते हैं तो वो ब्लॉक्स वैसे की वैसे ही पढ़े रह जाते हैं जो कि ऑपसिट डिरेक्शन से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरनाक है इन सबसे सुन्दर की मौत का क्या लेना देना? इन डिवाइडर ब्लॉक्स को हटा कर यू टरन लेने वाले लोगों को खोज कर मैं बस उनका इंटर्व्यू लेना चाहती थी सुन्दर ने डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे इसने तुम उसका इंटर्व्यू लेने गई थी, यही ना? ये सर सुन्दर नहीं वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे ये तुम्हें कैसे पता? उस फ्लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है जो लोग वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाकर यू टरन लेते हैं तो इसलिए तुम उससे मार दोगी, मजदाख है क्या? सर मैं तो उसके घर उसका इंटर्व्यू लेने गई थी, बताया ना आपको डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाना कोई ओलंपेक गेम है, जो इंटर्व्यू लेना था सर, बीच सडक पर गाड़ी रोक कर अपनी सहुलियत के लिए रोड ब्लॉक्स हटा कर किसी को मरने के लिए छोड़ देना ये सही है ऐसे लोगों के क्या सोच होती होगी सर, सिविक सेंस, ट्राफिक रूल्स, क्या ये सिब इंपोर्टन नहीं है सर ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए मैं बस उनका इंटर्वियो लेना चाहती थी हलो, सर, उसे केस की पूछता चल रही है मैं जानता हूँ आप पर पॉलिटिकल प्रेशर है, बट कारवाई के लिए हमें थोड़ा और समझ चाहिए पेडिया सवाल पूछ रही है, तुम समझ रहे हो जी सर, मैं समझ रहा हूँ और कितना समय चाहिए? बस कल सुबह तक कैसा मैं दीजे हाँ, ठीक है, लेलो पर इस मुसिबस से पीछा चुड़ाओ हम कुछ करते है सर सायक, मेरे साथ हाँ काशी, काड़ी बहार निकालो काड़ी निकालो कुमार मेरा बैग लेक हो लाए सर काफी देर हो गई है और बारिश में रुक नहीं रही है इसलिए उस लड़की को फॉरण रिमांड होम भेज़ दो कोस्मॉटम रिपोर्ट आजाए तो फिर पूछताज करेंगे रिमांड होम क्यों सर उसको खर भेज़ देते हैं अगर कोई और केस होता तो भेज़ देते लेकिन बरने वाला सुन्दर एक पॉलेटेशन का सीय था और वो ही उसके सारे अकाउंट्स भी देख रहा था इसलिए हर कोई हमार उपर डंडा करना है प्रभाकर एक काम करो तो ज़रा उस बिल्डिंग के CCTV फोटेज क्लोजली चेक कर लो और सुन्दर के कॉल डिटा भी निकाल लो और हां मुझे सब मॉर्णिंग में रेडि जाईए हैर ड़ेट सर्व यह मेरे घर बालोंने मुझे अलग परिशान कर रहा है बार-बार फोन जो कर रहे हो एक बार कहा ना कि मैं आ रहा हूँ यहां खाली नहीं बैठा हूँ न, मुझे भी साथ में लेलो सर और भी क्या रहा हूँ, आ रहा हूँ और नायक्ट सर, उस लड़की के बैयन पर तुम्हारी क्या रहा है मुझे लग रहा है कि वो सचके रही है सर, जब वो सुन्दर के घर पहुंची, उसी वक्त उसकी मौत वी ये भी तो हो सकता है कि ये इतिफाक हो, ये इतिफाक है या नहीं यही तो खुजना है, पर जो भी हो, ये केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए मिनिस्टर ने मुझे डायक्ट ओर्डर्स दिये है, ठीक, उसे रिमान होम में शिफ्ट करो, सुबह बिलते है सुनो कमला, जी सर, रिमान होम में फोन करो और कहो कि पेपर तयार करें, ये रात को वह रहेंगी सर, मुझे रिमान होम क्यों में बेज रहें, सर, प्लीज मुझे जाने दीजे, तो चुप कर, कमला, आप चाहिए सर, इस वक्त तो बहुत देर हो गई है सर, और बहुत तेज बारिश भी हो रही है, हाँ मैं जानता हूँ पर कुछ नहीं कर सकता, जैसा कहें कीजी ठीक है सर, सर, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, सर मेरी बात का यकीन कीजिए बैठी अभी भी इन्वेस्टिकेशन बाकी और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते अगर मुझे उसे मारना ही होता सर, तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रेजिस्टर में क्यों लग क्या आती सर देखे, सुबूतों के आधार पर शक आप पर ही जाता है, अच्छा होगा कि आपको अपरेट करें सर, जरूर कोई गलत फैमी हुए सर, सर, मेरे पास सिर्फ सुन्दर का ही नहीं, दस और लोगों के अड्रेसेस भी लिखे हैं मैं खुछ समझा नहीं है, रुकिए मैं आपको दिखाती हूँ ये देखे, उन सारे लोगों के अड्रेसेस, जिन्होंने यूटर्न लिया था, ये सारे नंबर मुझे उसी बॉने भिकारी ने दिये थे, अगर मुझे मार नहीं होता, तो मैं उन दसों का खून करती, सर्फ सुन्दर को ही क्यों मारती, कम से कम आप तो समझे सर, मैं सच कह मैंने सुन्दर को नहीं मारा है, वेट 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 थोड़ा कनफ्यूजन है, उस फ्लाइवर पर एक भिकारी भी था, वो कौन है, और वो तुम्हें नंबर क्यों देता है, मैं जब भी वहां से जाती हूँ, वो वहीं पर होता है, वहां से यूटर्न लेने वालों के गाड सुन्दर से पहले किसी राजेश नाम के आदमी का एड्रस लास्ट मंद की डेट पर लिखा हुआ है, आइ मिन, वाई सुन्दर, राजेश का इंटर्व्यू क्यों नहीं लिया, ये वाला, बताइए, असल में लास्ट मंद में मेरी मॉम मेरे पास रहने आई थी, उसी भाग सर, आपने बलाया मुझे? हाँ, ये गाड़ियों की कुछ डिटेल्स है, पता करो कि इनके खिलाफ कोई पुलिस कंप्लेंड है किया, ओके सर, डूइट पास, मैं देखता हूं सर, थैक्स, शक्ती, मुझे सुन्दर की पोस्ट मॉटम की डिटेल्स चाहिए, जल्दी से जल्दी मंगवा लो, बट प्ल रभाकर, सर, एक काम करो, रचना के साथ वारन आर के पूरम फ्लावर जाओ, वह वहां तुम्हें किसी से मिलवाएगी, उसे वारन यहां लेकर आओ, सर रभ, बारिश बहुत तेज हो रही है, सर ने जैसा बोला था वैसे रिमांड हूम ले जाते ने उसे, प्रभाकर, जान चलो बैटो AP05EA2162, देखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस तो रेजिस्टर नहीं है मुझे पता है कि आपको ओफिशल रिपोर्ट लेखने में टाइम लगेगा, पर कितना डॉक्टर? डॉक्टर के आज रिपोर्ट मिल पाएगी? तैंकि यू सर, हाँ कहा है वो? वो वहाँ है सर, काशी, जाओ देखो जरा यहाँ तो कोई नहीं है सर, यहाँ तो कोई नहीं है, तुमने कहा था यही मिलेगा दो रोज मुझे यही मिलता था सर, उसको टैब बुक पीज चेक करता हूँ, शायद रचना के बारे में कुछ पता चाज सके यह किसका फोन है हलो, सर, हम लोग यहाँ पहुँच गए, यहाँ पर कोई भी नहीं है, यह लड़की छूट बोल रही है आसपास अच्छी तरह चेक करो, वो वहीं कहीं होगा, ओके सर अभी तब काम पूरा नहीं हुआ, यल्दी बेजो सर, वो रहाँ हुआ, आओ, वो आजा के बैठो कमला, क्या हुआ, सर वो मिला वाँ, मिल गया सर, यह देखिए, यही वो आदमी है जिसने इसकी हेल्प किये थी रशना, इसे ने तुमें नमबर दिये थे जी सर प्रभाकर, इसको इंटरोगेशन रू मिले जाओ, रशना, तुम इसके साथ जाओ बताईए क्या बता चला सर मेरी ड्यूटी डॉक्टर से बात हुई, उसने बताया कि सुन्दर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है और नहीं किसी चोट के और उसकी मौत कितने बज़े हुई थी? उनके हिसाब से सुन्दर की मौत का टाइम आधी रात के दो बज़े का है, पर वो भी कन्फरम नहीं है टू एम ओके शक्ती, यू में को, थैंक्यू ओके सर शक्ती, एक कॉफी पर लाता हो, लाता हो सर सर, हमने बिल्डिंग के CCTV कैमरा की फुटेज को अच्छे से चेक किया और सुन्दर की भीवी के घर से निकलने के बाद, सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई थी इसका मतलब सुन्दर की मौत और रचना के वहाँ पहुँचने के बीच तक्रीबन दस घंटे का फर्क है हाँ, करेक्ट सर क्या लगता है कोई connections? सर मैं भी वही सोच रहा था, सुन्दर और रचना के बीच कोई connection होने का ना तो हमें कोई सबूत मिला है, और ना ही इन दोनों के बीच की हिस्टरी का कोई नामू निशान मिला है मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है, वो बेकसूर है कैसी फाल तू कहानी है सर, एक आदमी वहाँ से यूटन लेता है और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है ये यंग्स्टर्स आजकल हमें बेवकूफ समझने लगे हैं सर, हाँ, आज़ा जिन गाड़ीयों के नमबर्स आपने मुझे दिये थे, मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये हैं, सर प्रभाकर, ये चर्ड़ करो ए, चलो, ओट बेट इसे पीस चोड़ दीजिए सर इसी ने तुम्हें 10 गाड़ियों के नमबर दिये थे सर, हाँ सर तुमने ये नमबर किसी और को दिये नही, नहीं सर तो इन सारे नमबरों का अड्र्स तुमहें देने वाला है कौन सर, मेरा एक फ्रेंड है जो RTO में काम करता है मैं उसे गाड़ी के नंबर देती हूँ और वो मुझे एड्रिस निकाल के देता है बस इतना ही सर, आप क्या होगे सर तुम्हारी डायरी में जिन दस लोगों के नंबर लिखें, वो लोग मर चुके हैं, सब के सब उन सब ने आत्मातिया की है, ये रिपोर्ट कहती है रचना, तुम कुछ छुपा रही हो अगर जूट बोलोगी तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता मैं सच कह रहे हूँ सर, मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है सर इन एड्रेसे और नंबर्स के अलावा मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती, प्लीज बरीफ मी सर तुमने एड्रेस पर डेट क्यों लिखी ये डेट्स उस दिन के हैं, जब उन्होंने ब्लॉक्स किसका है और यूटन लिया, ये वही डेट्स है सर तुम्हारी डाइरी की डेट्स, पुलिस रिबोर्ट्स की डेट्स, उनकी सियूसाइट करनी की डेट्स सबके सब एक ही हैं तुम डाइरी में जो भी डेट्स लिखती हो, उस दिन उनकी बहुत हो जाती है, इसका बदब क्या है वो कुछ नहीं बोल रहा है सर, शायद गुंगा है, मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी information मिलेगी, अब क्या करें सर? उसके लावा और कोई सुरग नहीं है, सर उसकी pocket से ये note pad मिला है, जिस पर कुछ गाडियों के number लिखे हैं ये number किसका है? मैं नहीं जानती है, रचना ठीक से देखो और हमें बताओ, हो सकता है ये number उसका हो, जिस ने आज ब्लॉक्स कसका है हो, और मुझे देने के लिए उस भीकादी ने ये number नोट क्या होगा, कि अगले दिन जब मैं office जाओंगी तो वो मुझे दे देगा, इसके लावा मुझे कु इस गाड़ी का अड्रस निकालो और जितनी जल्दी हो सके मुझे बताओ, और मेक इट फास, रभाकर, शक्ति, ज़रा सेल खोलना, ये सर, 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 फिर से कोशिच करते है, बहुत चर्भी चड़ गई है, मुझ खोलेगा कि नहीं, इसका मुझ खुलवाना बह सर, सर, जिस आदमी का पता आपने मांगा था, वो पीछी के बिल्डिंग में ही रहता है, काड़ी निकाव, ओके सर, तो भाकर चला गया, हाँ, सर, मुझ अपके चली गए, कुछ और जंड हो, तो मुझे पौन का रहता है, यहाँ पर मलिक को है, सर, वो रहे, थैंक यू, मलिक, यह सर, बोलिए, नाइक सर ने तुम से मिलने को का था, उन्होंने मुझे कॉल तो किया था, कैसी जानकारी चाहिए आप, मलिक, वो जो वारकेपुरम फ्लाइवर है न, वहां से इस गाड़ी ने यूटन मारा था, इसके बारे में पता करो न, शोर सर, मैं चेक करके ब एक इसाँआएए, प्लाइ गश्थान था, आसे था, कैसे स kitchen यह था, यहांस को वहांस कि हा सकति आगएएबात है पि declaredphem, अ jour आज़ तो का कॉ 1504, sir यह यह है वो फ्लैट, sir क्या कर रहे है, बेल इस तरह बजाते हैं, क्या नेम प्लेट तो देखो, सौरी, sir, देखा नहीं का है काम है तुमसे? क्या आपका इनाम शरत कुमार है? कौन है? कौन गंटी बजा रहा है? बच्चा सोर आथार उसे जगा दिया मैं तुम्हें क्यों बताओ, बात क्या है? वो गाड़ी तुम्हारी है या नहीं? हाँ, मेरी है, तो क्या हुआ? इस लड़की को कभी देखा? कौन है यह? रश्ना, तुमने इससे देखा कभी? नहीं, sir आरके पूरं फ्लावर पर तुमने योटन लिया था? हाँ, तो मुझे अरेस्ट करने आया, इसने कंप्लेंट की वारंट है क्या? काई जाले? काई प्रॉब्लम आहे का? अरे कुछ नहीं, आप जाओ अंदर जाके सोजाओ जाओ ना घर में और कॉन-कॉन है? इससे तेरे को क्या मतलब? कंप्लेंट है क्या? वारंट है क्या? हलो, मैं लॉयर हूँ, कोई एरा गेरा नहीं कानून अच्छी तरह से जानता हूँ पेपर है तरे पास? यो टीपर हलो, हे, हे, सुनाई नहीं देता क्या? अंदर का घुज़े जा रहा है, हलो, सर्च वारंट है क्या? गोर्ट पे फसेगा तू, हे, समझा इसको, इसको बोल की बाहर आए सुनाई नहीं देता क्या? तू जानता नहीं मैं कौन हूँ हलो, अरे बहार निकल, वहार मेरी बीवी है I'm sorry हलो, हे, महां क्या देख रहा है, बानिकल वहां से कुछ भी नहीं मिला न, हाँ? पुलिस टेशन आकर कंप्लेइन कर देना पर फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना कम रचना हाँ, हाँ, आता हूँ, सुबह होते ही आ जाओंगा दरता नहीं हूँ तुझसे, अब तुझे कोट में मालूम पड़ेगा मुझसे पंगा लेना तुझे बहुत भाली पड़ेगा अ, अच्छा सुनो, रमेश एक काम करो, तुम सुबह तक यहीं रुको सर, यहाँ पे रुकना है? क्यों, कोई प्रॉब्लम है? नहीं साहर कुछ गड़बड़ो तो फोन करना ओके साहर चलो रचना उसे चुपकरा, सुनानी क्या? एए, महरी है क्या? अगे बेट जाओ पुलिस की नौकरी क्या कर ली? इन सब क्यों घुलाम बन गया चे हलो? उस नमबर की गाड़ी ने वहां से योटन लिया था सर फ्लायोर के कैमराज में साफ नजर आ रहा है पता नहीं सर, उसके काले कोट को देखकर लगता तो है हाँ, उस डारी के सारे नमबर्स को भी चेक करना हम लोग चेक कर रहे हैं सर, थोड़ा टाइम लगेगा ठीक है, WhatsApp में बिल्कुल सर मलिक, चलो ये बाकी नमबर्स भी चेक करते हैं रचना, इसी लॉयर ने यूटन लिया था सिसी टीवी फुटेज में रेकॉर्ड हुआ है इसलिए उस बॉने ने इसकी गाड़ी का नमबर नोट के आदा अचीब बात है, यूटन का सुन्दर की टैथ और बाकी सारे मौतों से कोई नो कोई कनेक्शन तो है रचना, कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो याद करने की कोशिश करो उससे हमें काफी मदद मिलेगा सर मैंने आपको सब बता दिया है बाहर मतिंग लाँ सर, सर, उन सब के डीटेल मिले तुम्हें? यह सर, मिल गए और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके? आपको जो भी जांकारी चाहिए थी, इसमें आपको मिल जाएंगी ओके, तेंक यू, तेंक यू सर ऐसा नहीं है, सर, मेरी बात तो सुनिये, सर मैं तो मिनिस्टर साब के केस में ही बिजी था, तब तक ये हो गया हाँ, सर हालाद बहुत उल्जे हुएं, सर गुद मॉर्णिंग, सर हाँ, सर मैं तुमसे क्या कहा है, और तुमने क्या कर दिया मैं इंवेस्टिकेशन कर रहा हूं, सर उस लड़की को रिमांड हूम भेजने के लिए कहा था पर इस केस से उसका तुम्हारी वज़े से मुझे कमिशनर और प्रेस के सामने शिर्मिंदा होना पड़ा सुंदर की गाड़ियों के अलावा उसके पास दस और गाड़ियों का नमबर था मैंने जो ओर्डर्स दिये थे, उसका इससे क्या कनेक्शन है सर, ये देखिए सर, उन सभी लोगों ने जिन्होंने यूटन लिया था, वो सब के सब मारे गए सर ये कैसे हो सकता है नायक सच कह रहा हूँ सर, हर केस आत्महत्या मान के बंद कर दिया गया तो फिर सर, I think हमें इस केस की तह तक जाना होगा तुम्हारे इसाब से ये काम इसी लड़की का है सवाल ही निया सर, सारी रात वो लड़की हमारे साथ थी उसका इस केस से कोई कनेक्शन निया सर, वो बेकसूर है सर ये देखो, सुन्दर की पोस्टमॉटम रिपोर्ट, क्लियर सुिसाइड सर, कुछ तो कड़बड़े सर, इस केस को आगे बढ़ाने के लिए परमिशन दीजे सर बेलकुल नहीं, तुम अब कुछ मत करो, सुन्दर का केस क्लोज करो, बस और फेर, दूसरे केस हमारे एरिया में तो हुए नहीं है, भूल जाओ उससे अचा, वो लड़्की कहा ए, है, इंटर्योगेशन रूमेर्स,र, वह को में लगने लवग झाओ रशनल लशनल लशनल लए मikes हमने तुम्हारे आटियों के फ्रेंड से पूछताज की थी डॉन्ट परी, उसे कुछ नहीं होगा उस मॉटन रिपोर्ट आ गई है तुमने सही कहा था सुन्दर की मौत में तुम्हारा किसी भी तरह का इन्वॉल्मेंट है ऐसा कोई सुबूत हमें अभी तक नहीं मिला है तुम जा सकती हो यो फ्री टू गो ना इन गाडियों के नंबर और पते किसी को भी मत बताना वरना तुम भास जाओगे तुम्हारी संदगी बरबाद हो जाएगे तुम्हारे ही भले के लिए कह रहा हूँ इन चीज़ों को यहीं छोड़ दो दियो अंदरस्टैन नायक जाओ इसे घर छोड़ा अलो नमस्कार सर यस सर हाँ सर पोस्मॉटम रिपोर्ट मिल गई है सर सुसाइड की वज़े से केस क्लोस कर रहे हैं हाँ अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीज़े सर उसका अकाउंट बचा हुआ है ओके ओके सर थैंक्यू लचन लचन तुम्हारा घर आगया सॉरे सर तुम बहुत ठक गई होगी जाओ आराम करो सर आपको मुझ पर यकीन है न आई ट्रस्ट यू रचन मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा अब यू कर दो कर दो पता है प्रखट ओर दो कि है ज। हुआंएपाइब कि न। हम जुआ जुआ है जूआ जुआ हम आज कि अजसे है जूआ है। वसा एंखेवा हैं वाकला आठी एंखेम वार वार वीमंची वाल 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 अपार झाल झाल हाँ प्रभाकर तुम ट्राफिक कंट्रोल डूम कहते वो सी सी टीवी की फुटेश तुम्हें मिल गई अच्छा वो कुमार से भीजवा दो सर आपको हम तिनों का गुड मॉर्लिंग सर वो संता ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉर्टम्स रिपोर्ट देखी वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी मेरा ये कहना है कि सारी रिपोर्ट सियूसाइट की ही है सर हम बस आपको प्राण जाने का कारण बता सकते हैं परंतु यह हत्या है यह आत्मा हत्या यह सिर्फ आप ही बता सकते हैं सर मैं इन केस में कोई कॉमन बाट ढून रहा हूं जैसे की मौत का वक्त या कोई हत्यार कोई ऐसा घाओ जो एक जैसा हो कुछ भी जो अलग हो या ज हो जी जितने केस मैंने हैंनल किया है ना मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका सर पोस्ट मार्टम तो यह लोग करते हैं मैं तो से बॉड़ी उठाता हूं आप एसे जानना के चाते हैं सर हां कुमार आओ सर प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई हैं थैंक यू ओक सार हमें देर हो रही हैं हाँ जाहिए अगर जरूरत पड़ी तो मैं फोन करूं आने के लिए शुक्रिया ओके थैंक यू थैंक यू हे रचना मैं तुम्हें टून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो ना रचना ने ठीक हूं बस थोड़ी थकान है कॉफी असलमें एडिटर से अहां समझ गया तुम्हें काम होगा मैं बात ने मिलता हूं बाई ओके बाई अपना ध्यान रखन एक्सक्योज मी सार आप बिजी हैं जी नहीं बताईए सार इस केस को हेंडल करते वक्त मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था बैठी सार मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सर ओ वाली कौन सा यह यह जी इस केस में यह निशान ही सबसे अजीब चीज देखी गई है सर नॉर्मली कोई भी मरते वक्त अब्रेला कट नहीं बनाता है सर एकदम सिधा कट करता है पर यह सिधा नहीं है सर यह एक करने वाले कंफ्यूज होते हैं सर वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि सीधा कट मारें की टेड़ा कट मारें अमरेला कट का सवाल ही पैदा नहीं होता है यह अबनॉर्मल है सर इस केस में प्लेड गुमा कर कैसे समझाओं यू जैसा हां यही तो इतनी देर से मैं आपको समझा अच्छा सर लगता है अब समझ गए अब मैं चलता हूं सर ओके सर थैंक्यू थैंक्यू सर यह महजे के तिफाक है हमने अल्यडी प्रिसमें स्टेट्मेंट दे दिया है मुझे अब और कुछ नहीं कहना है प्लीज थैंक्यू सर दर असल यह है अब इस केस का पीछा छोड़ तुम खामका टांगड़ा रहे हो तुम्हारी वजह से एक लॉयर का पुलिस जीप पर गिरकर मरना इस समय नैशनल लेवल की ब्रेकिंग न्यूस बन गया है सर मैं तो उसे बचाने गया था नयक किसी से यह मत कह देना उसकी बीवी ने स्टेट्मेंट दिया है कि लॉयर के पर बहुत सारा लोन था उसका घर उसकी प्रॉपर्टी सब कुछ जब्थ हो जाएगा इसलिए डर कर उससे बचने के लिए बिल्डिंग से कूद कर उसने सुइसाइट कर लिया है सर अब यही बताना सर नहीं यही सवाल नहीं यह सर यह क्या है सर आपसे बताया था था न तुम मैंने कहा ना सुंदर केस क्लोज हो गया है यू टर्न केस कोई है ही नहीं जाओ बहुत सारे पेंडिंग केसिस सॉल्ब नहीं हुए है उन्हें क्लियर करो यस सर नायक रचना का फोन नंबर है ना तुमारे पास है ना सर अगर आपको बात करनी हो तो मैं उसे फॉरण डि शेप का रास क्या है लोग मर क्यों रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रहा है इन सब की मौत हो चुकी अगर कौन मार रहा है इने उझे पता लगा नहीं होगा बढ़ा है तो अगर पास है बढ़ा है बढ़ा है बढ़ा है बढ़ा है तो मुझे अधियोग उन्हां आ दो आता है बढ़ा है नहीं है जानती ती कि ऐसा होगा यह रख लीजे, ले लो ना, अरे, हलो, हलो, मेरी आवाज आ रही है, हाँ आ रही है, कोई प्रोब्लम तो नहीं है न, ने, ने, ऐसी कोई बात नहीं है, बस काम का प्रेशर ज्याद है, देखो रशना, मुझसे कुछ भी छुपाना मत, क्या, कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो, तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना, वो इन से बात करें, चलो, चाल ठोकाई कराऊं तेरी, उनके साथ, अठी के साथ, अब क्या हुआ? सर, आक्शली मैं आरके पुरम फ्लावर की तरफ से जा रही थी सर, और तभी मैंने, अधित तुपे तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, अब ये चिर्कुट एक ब्लॉक नहीं हट रहा है तुझसे, अरे भारी ये रे, आपे मेरे साथ चिंच चला कर, आप यहां से यूटन नहीं ले सकते, प्लीज गो स्ट्रेट, प्लीज, सिखामाद, आपन इधर से यूटन लेंगा, तिरको क्या? देखे, ये बिल्कुल गलत है, ये ट्राफिक वाली भाई, चल अपना काम करना, अरे मुन्ना, ये ट्राफिक वाली नहीं ये, एक्स्टा चोचले, ड्राइविंग के टाइम पर फोन पर बात नहीं करने का, सीट बेल्ट लगाने का, देखे, मैं एंजियो अगरे से लेंग अच्छा सुन, मैं यूटन नहीं लेंगा, सीद्धा जाएंगा, तो आती ही गया, हलो, हे चल निकल, जागे कायते कानुन स्कूल के बच्चों को बढ़ा, यहाँ पे घ्यान बढ़ रही है, ये धूप में खड़ी रहेंगी, तो काली पड़ जाएंगी, घर जा, आंदे, अच्छा फोटो, हाँ, खीज-खीज, अपने वाप को दिखाना है, साधी करेगा तेरे साथ, अभी क्या मत करें, ये ले, पोस में ले, ये ले, एजबुक पे लालना, मस्त लाइक में लेंगे, आप अनको भी टाग करना, सर, किसी भी तरह उन दोनों की जान बचा लीजे, मैंने उन दोनों की बाइक्स की फोटो ली हुए, सर, ये देखे, अखिर तुम्हारा इस केस से क्या तालुक है, सर, ये आप क्या कह रहे हैं, सर, उस प्लाइवर पर से यूटन लेने वाले हार आदमी को एक प्लान के तहत मार दिया जाता है, सर, अगर वो, हमें ये मत बता काने की जरुवत नहीं है, हम जाते हमारा काम क्या है, गिराओ, नायक, सर, जाओ और अपनी दोस्त को समझाओ, सर, रचना, रचना, देखो, प्लीज, नाराज मत हो, इसमें तुम्हारी ही भलाई है, आप लोग इतने लाबरभा कैसे हो सकते हैं, सर, उन दोनों की जिन्दे में है, उन्हें कुछ नहीं होगा, रचना, भिलीव मी, सर, कल आपके ही सामने उस वकील की मौत हो गई, सर, या भूल कैसे सकते हैं, आपने खुद देखा था, देखो, मुझे अपने सीनियर की ओडरो करने पड़ते हैं, समझने की कोशिश करो, ओके सर, तो आप अपने सीन शरम नहीं आती, रच लेके अपनी जिन्दगी खराब करने के बजाए, खुद को फासी को नहीं लगा लेते, आप सबने आपे अबे राजू, क्या हो गया रहे तिरको, अबे उठना, पिर से चड़ा लीए क्या, उठना, कहां फसके यार, शेट सर, ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कुछ समझ आया? सर, ये कौन सी जगह है, सेफ तो है न? इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है, there is nothing to worry, ये यहाँ सेफ है, आज रात वो यहीं रहेंगे कुमार, सर, बेस्मेंट की लाइट्स ओफ कर दो, उके सर, उन्हें आराम से सोने दो कि प्टाइल अच्छी दाइल इस पोसेदिक साथी तूटारी तूटिवर्ड भाइटskोशने वहाँ, प्टाएटूशे लाइब कर गारीज़ की लाइब को देवाँ धैट लाइब लाइब को इसनो, जबएबर को जएबर्स दूटिटूबर्स है, लाइब एको गेता है, नहीं सर, थैंक्यू. अदरक वाली एपियो? थैंक्यू फोर बिलीविंग इन में. आप उन्हें अपनी निग्रानी में रखेंगे तो आम शॉर उन्हें कुछ नहीं होगा. इस मैं ड्यूटी रचना. उस वकील के मरने के बाद, मैं कोई चांस नहीं लेना चाहता. सर, उस वकील के डेथ केस में कोई प्रॉग्रिस होई? उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है. उस पर बहुत कर्स था, और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिया. सर, उस ब्रिज के यूटन का और इन सब लोगों की मौद का कोई कनेक्शन हो सकता है, सर? इन्वेस्टिकेशन चल रही है, रचना. सर, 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 कुछ गड़बर है, सर. प्लीज अंदा चलीए. क्या हूँ, रमेश? उकड़ो इसे. लाइए, मुझे दे दीजे. देखे, सर, वो थोड़े दिर पहले अचानक खड़ा हुया, और तब से आगे पीछे आगे पीछे घूमता ही जा रहा है. मुझे डर लग रहा है, सर. अब हम क्या करेंगे, सर? करने की कोई बात नहीं है. लाइट सॉन का? हाँ, हाँ, कर देता हूँ. शक्ति को बला लो. हाँ, हाँ, सर. हाँ, राजु, हाँ, मान की म्यों रहा है? हाँ, सर, आपने बला है? शक्ति, वो दोनों आपस में जगड रहे हैं. जाओ उन्हें कंट्रोल करो. क्या हुआ, और कमीने? जिस थाली में खाता है, उसी में छेट करता है? माना जाता है मुझे. अरे आखिर मैंने किया क्या है राजू है राजू है राजू है यह दोनों आपस में लड़ क्यों रहे हैं ना बोला था तो डलने ने को ना बोला था कौने तू तेरी बाज प्रभाकर जल्दी करो सर्विलेंट्स रूम में आओ अब तर्वासा क्यों ही खुला लो मुझे तो मैं ट्राइकर तो क्या हो गया सर यह लोग लड़ क्यों रहे हैं तुम ही रोको मैं देखता हूँ आप रुकिये सर मैं जाके देखता हूँ अई शो आँ सर समालना प्रभाकर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आमें जा रहाँ सर यहां दर्वाजा नहीं खुल रहा है अर्गाँ सर वगए एबुल अर्वाँ सर वगए मैं जाँ अगर दर्वासा ने खोल गा है तो दर्वासे को तोड़ दो जलो सब लो ढगे लोग बचाओ मुझे बचाओ ज़ए बचाओ अगर दर्वासा जाओ गया हम लोग कोशिश करें खुर लहीं रहें सब बचाओ मुझे सब बचाओ मुझे सब बचाओ तुम यहीं रुको, मैं आप यार क्यों लिया यूतार अब तुम मरेगा तुम लोग कर क्या रहे हो तुम नहीं बचेगी, तुम मरेगी मैं तुझे महादा लूगा Just move चलो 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 शक्ति गेट ठोलो जल्दी जी सर सर यह तो लॉक है सर और इसकी चापी भी अलग है हमारे पास टाइम नहीं है सर जारी कीजिये, लगता है वो बेहोश होगया ताले को तोड़ दो, रशना तुम सुन रही हो तुमारी अवास नहीं यारी है रशना मेरे बाद का जवाद दो सर घालो सर तुम ठीक तो हो ना सर वो मुझे खूर रहा और मुझे मारने की धमकी देरा है कौन घूर रहा है जवाब तो रशना सर सर प्रवार ना तुमें, सर! पीसे दिए के जर! सर! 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 सर नहीं को रहा है! पुझे बचाओ! रभाकर जल्दी करो ताला तोड़ो! सर जल्दी कुछी एए! रभा एक्सिंगूशन आओ! जल्दी के ज़िए सर! सर फटड़ो! सर! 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 कर नाव जो पूंगे ? तो शुख नगवा है, पूली साना क्यो बना है ? जो टोच टोच लेकर आओ ऑव जो अच्छा पूंगे सर यह लीजेए सर कहां गया ? कहां गया वनो ? सर ने जर लेखें ना सर किदर है ? सर सर यह देखें शर ताला खुल गया है रखोड़ीट है सरौ नो खोलोना जल्दी, उपन करो, चलो अधर चलेंगे अंदर मचहीज सरौधे कारा श्यूकर है सरौर भार जो बखोजाओ अधर लगए प्रीजिच आउनदर लगए इसी पर दूद़ता मुझना हूए टह तो दुनिक और दूद को आजा हूए! duplicatey, पर दो उसक्राम कर जाने में! पर barbecue, maaar जाने identifies? पर algo्त्र jao? Yes Sir. Sir, մेनी भाद आलेजे, Sir. परCharव… पर.. परभाद तो Sir, help me… चोडूजूभ्वा ज़्मीरिज्टे पात्पाना एक टूजूआ करने में आजूए शर्षगी एक ज़्ठी पांद करे किपश्भक एक जुदूनियो स्बात्रोमत शर्षगी एक नइने एक जच वरिप्सक्です हम है ना? सर जरा संभल कर प्रभाकर प्रभाकर आप जरुकर कि प्रभाकर प्रभाकर खुआ अब अब दन्या हो गया मैं इद का चांद हो तुम ताइम मिलने का आप गैस यसर अप्रशन प्रीज बाद साथ यसार आए तुम प्रोहं रही नुए सब दीज सब रहों कै इस मैं ये भी तुम्हे बद्छा है पिछले एक हफ़ते से लगता है तुम मुझे अपना नहीं समझती और इसलिए तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो नहीं बताना तो मत बताओ लेकिन इतना याद रखो कि बुरे वकपर हमेशा आपने ही काम आते हैं और जानती ओ, कितनी फिक्र हो रही थी तुमारी तुमें कोई परिशान कर रहा है क्या कोई पीछे पढ़ा हुआ है नहीं मैं टीख हूँ मुझे कोई परिशान नहीं कर रहा सुर्थ थोड़ा बहुत काम का प्रेशर है ठीक है छोड़ो इन बातों तुम्हारे प्रेशर को कम करने के लिए मेरे पास एक तौफ़ा है भूल गई? अरे तुमने आरके पूरं फ्लाय ओर पर हुए एक्सिदेंट्स की रिपोर्ट मांगी थी ना ये वही है तुम्हारी स्टोरी के लिए चलो अब तो मुस्कुरा दो जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें दे रहा हूँ अरे यार ये प्रिमा जी मुझे जब देखो काम शिप काती रहती मुझे जाना होगा सॉरी, यू टेक एर ओके? हाँ प्रिमा जी सिगनल पर यह आ रहा हूँ पॉस करो अब दूसरा कैमरा दिखाओ तुम्हारे सामने लडाई होती रही तुम्हारे ही सामने गोली चली और वो मर गए सर्फ दो दिन में तीन लोग मारे गए वो भी पुलिस वालों के सामने कल ही मैंने तुम्हें वार्निंग दी थी न किस सीनिय के ओर्डर्स फॉलो होंगे फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी I'm sorry सर कुछ तो गड़बड है कोई तो ऐसी शक्ती है जो ये सब करवा रही Stop it नाइ जो तीन लोग मरे उनमें बस दो ही connections है पहले हो तुम दूसरी तुम्हारी फ्रेंड रचना तुम लोग वहां क्या कर रहे थे खड़े-खड़े तमाशा देख रहे थे अब तुम तीनों पर inquiry commission बैठेगा समझेए किसी की गलादी नहीं है सर सारी जिमेदारी में लेता हूँ सर जाओ ये सर inquiry पूरी होने तक ये सिस्पेंड रच्रिटेश? हाँ? मेरा नम रच्णा है मैं टाइमस ओफ इंडिया में काम करती हूँ मुझे आपसे कुछ बात करनी है किस बारे में मैं आरक्योपूरं फ्लावर पर होने वाले आक्सिडेंट्स पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ उस सिलसने में आपसे बात करनी है माया और मेरी लव मैरेज हुई थी जर्णा हमारी बेटी थी वो फर्स डेड में थी मेरी वाइफ भी जॉब करती थी हमारी जिंदिगी सुखुन से गुजर रही थी रोज शाम को घर लोटने के बाद मैं जर्णा के साथ गंटों केला करता था यही लाइफ थी सब अच्छा चल रहा था हमारी बेटी है हम सब की दुनिया थी फिर बहुत सब सब कुछ खतम हो गया है मैं सॉरी सर उस दिन जर्णा का बध्य था माया उसको शॉपिंग पर ले जाना चाहती थी जर्णा बहुत ज्याधा खुश थी वो नौ मार्च का दिन था सर उस आक्सिडेंट के ब माया है, हेल्प हेल्प चल ठा सोGotा पालन चल फमन माया जानटा всे wash pile के उसे का दो सरओ यहां हाँ पर चे। करकी था जर्णा Um año चल राश घ्राइविग कर कर तक कdesi को बन कर दिए अ माया समभल कर ड्राइव किया करती थी मैं जानता हूंँ np.... एकसिडेंट की रात को, एक कार उस फ्लायोवर से गुज़ी थी, उसी कार ने एकसिडेंट कर दिया, ट्राफिक कैमरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी, पर, पर पॉलिस ने, कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं की, एक रात में, सिर्फ एक रात में पूरी फैमली ख कुममनो, सेरी, सब्सक्राइब भी है उस नुए , अनुए- को, पुलिस स्टेशन जो के, पुलिस ने, सिर्फ नाश्चराया है, व्लिस कारता है आए, और भी है, आपको ने, मैं व्लिस कि नीज़ाई आयो, पुलिस पूलिस प्रिशन शंग की, पुलिस इस है याँ नाश पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है यह सब तो होता रहता है कल रात वहां ऐसा क्या हुआ सर रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रॉक्स लिथी हो सकता है उसी का सरो सर आज मैं रिटेश नाम के कादमी से मिली थी फ्लाइवर पर हुए अक्सिडेंट में उसने अपनी भी खोदी यह फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहे एक मिनट यह देखे सर रिटेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट में मारे गए थे सर वो यहां अकेला रहता है सर उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर आपको नहीं जानते ना तुम फंस चाओगी सालों तक पुलिस टेशन और कोट के चकर काड़ोगी फाइनली वो तुम्हें ही कातिल ठहराएंगे सर उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है वही मर रहा है और आप कह रहा है कि मुझे चुप रहना चाहिए रचना मैंने बहुत सी मौते देखी बाद में कुछ नहीं होता और तुम्हें भी यहीं मान कर चलना चाहिए हलो प्रभाकर कुछ सवानों के जवाब तुम्हारे लिए चानने बाद हो सकते हैं अब मैंने ये केस शोड़ दिया है तुम्हारी मदद नहीं कर बाऊंगा कर तुम्हारी म्याद इस्थ मरे genuine मयां करें कर दोरीफ तुम्हें इसे की। झालने शहीं कर दो को थे पर दोर सलिए, हमें रज़े की ले तुम्हारी कर दो? सर यह यूटर्ण केस की पूरी फाइल है थांक यू प्रभागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहा है चलो तुम्हें तो यकिन तुम्हें विल्कुल शिता है तुम्हें पैो याइल सकत सब्द़ कहरें गाइल है स्ट्बबड़Lby जर जर पाइल घर झाल उलिए व्यास भाइल प्रुम्हें पाहाएँ भाइल जर रहाएँ क्या हूँ अबिचा? इतनी रात को फोन किया, सब ठीक है ना? हाँ मा, सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला या अभी तब ढूंडी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा, खाना खाया? बस अब तेरी वारात में जीवर के खाऊंगी पापा कैसे है? यहीं पड़े, घर राते ले लेके नाक में दम कर दिया है ठीक से बात करो ना मा नहीं तो मैं फोन रख दूंगी प्लीज आपा ठीक है, मैं ठीक हूँ तेरा टॉगी भी ठीक है और कुछ पूछना है? मा मुझे बहुत डर लग रहा है मा मुझे बहुत अकेला पन लग रहा है, इसलिए कॉल किया इसलिए तो कहती हूँ शादी कर ले शादी कर लेगी तो ना अकेली रहेगी ना डर लगेगा पर तुझे मेरी बात सुननी कहां है? कहां है तो इस वक? मा, आफिस में एक लड़का है जो मा, मा, अभी बात वहां तक नहीं पहुची है मैं उसे पसंद करती हूँ और वो भी मुझे बहुत पसंद करता है मा, मा, बस करो, ये डायलोग्स मारने बंद करो, मैं फोन रखती हूँ बाई और बंद करता है यूँ आए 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 झाल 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 प्रचाओ दो अ. झाल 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 अँआ इस अँआ है आँआ इस जाम बाड़ बिए झाल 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 मुझे नहीं खाना है वो फोज़िद नहीं करते नहीं मा प्लीज देखो जर्ना नहीं खाओगी तो ममी गुस्ता हो जाएगी चुप चप खालो मा मेरे लिए बरुन लाई हो ना हाँ हाँ यहीं कहीं पर रखा होगा जब जाकर ढून लो हाँ जल्दी आना लोड कर खाना है और गिरना मत ओके मा तो मेरी बेटी की मौद की वज़े तुम हो आज रात उस फ्लाइवर के डिवाइडर ब्लॉक्स जिसने हट्वा तुम हो मैंने तुमें देखा मैंने कुछ देखिया मैंने अपनी आंखोस पर लेखा उस दिन तुम ब्लॉक्स अटा रही थी अपनी जलबासी में तुम्ने इतना भी ने सोचा कि किसकी जान को खतरा हो सकता है। तुम्ने ही मेरी जहर्णा का कतल किया है। मैं तुम्हें नहीं जोड़ूगी। तुमने मेरी बेटी को क्यों मारा...? नहीं, मैंने नहीं मारा... तुम जुट bot बोलो.... हाह, मैंने वो blocks हटाया थे... यह जाने के लिए क्या आखिर हो क्या रहा है लेकिन अक्सिदेंट के दिद वो डिवाटर ब्लोक्स मैंने नहीं हटाए थे मैं साज कह रही हो मैंने जिससे भी यह पूछो वो यही कहता है कि उसने ब्लोक्स नहीं हटाए पर उस रात को नहीं और जर्ना उस्प्लाइवर पर आराम से जा रहे थी जर्ना, तुम्हें नीद तो नहीं आरी ने बीटा? नहीं मम्मी, नहीं आरी है तुमने ब्लॉक्स और हमारा अक्सिदेंट हो गया मैंने नहीं हटा है और उसके बाद जब होश आया तो मैं एम्बिलेंस में थी अच्सिडेंट के तुरंट बाद अगर इने लाया गया होता तो अच्छा होता काफी खून बह गया है इनके साथ एक बच्ची भी थी ना बेचारी बच्ची तो हाथसे के वक्त ही मर गई अरे ये बहुत बुरा हुआ उसकी बॉड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया क्या हाँ भेज दिया ममी बाई जहने दो जहने दो जहना ममी आजा मेरी गडिया सर्फ पात साल की थी मेर अच्ची ये भी नहीं जानती थी कि महत क्या होती है और बता है उसरी दिन उसका बर्तल भी था ममी क्या आप रो रही हो ममी मम reference क्यों रूर रही हो नहीं ने आंटी ने कुछ नहीं किया ममी की आँखों में कुछ चला गया का इसलिए ममी आप मुझे कहानी सुना ओगे न तुम जा कर बेट पर लेटो मोड़ कीज़ी नब मुझे वीज के बाज मुझे किया। मुझे उलिश के जौड़ दो मुझे किया। मैं यह पता कर लोगी कि उस दिजैस्मे किस ने डिडादर ब्लॉक्स हटाए थे और किस ने इऔर यह ऱ्टाली आता मैं सच गहरे हैं मैं तुम्हे सवरब बताऊंगी उसा आत्मी का ना मैं सवरब बता हूंगी फ्लीज मुझे जड़ दो फ्लीज प्लिस मेरी बात का यकीन करो एक दिन मैंने देखा के रोड ब्लॉक धटे हुए तो मैंने ठीप कर दिया था मैंने दुहारी मेटी को नहीं बारा साज कह रही हूँ चलो मान लिया ठीक है तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मिरी बीची को मारा है अगर एक वीक के लिए हम इन्वेस्टिगेट करते रहें आप सौरिया नो इश्यूर अलो आदेते देखो मैं मीटिंग में हूँ बाद में कॉल करता हूँ समझने की कोशिश करो मैं मीटिंग में हूँ तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है मैंने उसे देखा है रचना वो मेरी हाथ की नस काटना चाहती थी बिलीव में बहुत हुआ रचना ये तुम्हारा वहम है मेरी मानो तो उसके बारे में सोचना बंद करो देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं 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 सर जिसने उस दिन ब्लॉक से टाय तो उसे धूड़ना ही होगा चाहे कुछ भी हो जाया रचना समझने की कोशिश कर अगर आप मेरी मदद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं मैं खुद अपनी मदद कर लूँगी तुमने कुछ खाया वेशना तुम खाओ मैं फ्रेश शोकर आता हूँ भी बाओ स्चित अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो आप ये सब भी करते सा तुमारी डायरी में जो दस नाम थे उनके फोटोज और डीटेल्स मैंने चेक की इन सब में एक कॉमन बात है हर जगह एक यू शेप दिखाई देता है सुंदर, श्री निवासन और वो दोनों लड़के जो बेस्मेंट में मरे थी ज़र ये देखो और ये कोई इतिफाक नहीं है लशना तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है कुछ याद नहीं आ रहा सा सोचो याद करने की कोशिश करो किसी तरह का पैटन या औबजेक्ट इन सब से मिलता हुआ कुछ मैंने ऐसी किसी चीज़ का ध्यान नहीं दिया सा ठीक है, चलो चलते मांबी हाई मलिक, ओ हेलो सर आप यहाँ कोई जरूरी काम हाँ, वो नौ मार्च को आरके पूरम फ्लाइवर पर एक एक एकसिडेंट हुआ था उसके फुटेज देखनी सर, यहाँ तो कुछ नहीं है आप उस मा बेटी वाले एकसिडेंट की बाद तो नहीं कर रहे है हाँ सर, बच्ची फ्लाइवर से रेलवे ट्राक पर गिरकर मर गई थी यह वही केस है सॉरी सर, तब तक उस फ्लाइवर पर कोई कैमरा नहीं था कैमरा नहीं था? ऐसा कैसे हो सकता? वहाँ पर कैमरे एकसिडेंट के बाद ही लगाए गए सर, वो एकसिडेंट डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाने की वजह से ही तो हुआ था जिसने वो क्या उसे ही ढूणना है? मैडम, जब वहाँ कैमरा था ही नहीं, तो खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर के शुरू और आखरे में कैमरा है न? यस सर, वो हैं मुझे उनकी फुटेज देखा ये ट्राफिक फुटेज 9th मार्च का है उस गाड़ी का नंबर क्या है? हम चेक कर लेंगे कि वो फ्लाइवर से गई या नहीं वही तो पता लगाना है सर अगर आप नंबर नहीं देंगे तो हम खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर पर जाने के बाद अगर कोई तुरंट लोटता है तो मतलब उसने यू टन लिया है, करेक्ट? येस सर, ऐसा होना पॉसिबल है सुपर फ्लाइवर पर चड़के वापस लोटने में कम से कम 10 से 12 मिनट का वक लगता है तो सबसे पहले लोटने वाले ने वो ब्लॉक्स जरूर हटाए होंगे, राइट? आपने बिलकुँ सही कहा फ्लाइवर की एंट्री की फुटिज से हम ब्लॉक्स हटाने वाले को देख सकते हैं मलिक, can I see the footage? जी हाँ, मैं दिखाता हूँ सर, स्क्रीन के इस तरफ वो ट्राफिक है जो फ्लाइवर के उपर जा रहा है और इस तरफ फ्लाइवर से उतरने वाला ट्राफिक है सर, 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 वो रेड जाकेट थोड़ा सर, रिवाइन करना पॉस, रोको मलिक देखकर तो ही लग रहा है सर, इसने पूरा फ्लाइवर क्रॉस नहीं किया बीच से ही यूटन लेकर लोटाया मलिक, उस गाड़ी का नंबर निकालो मुझे इसकी सारी इंफर्मेशन चाहिए ओकी सर, रचना, तुम गाड़ी में बैठो, मैं आप ही आए सर, इस बाइक के सामने का नंबर प्लेट नहीं है, देखिए नंबर प्लेट गाड़ी के पीछे है, उसे जूम करो इन सब में एक कॉमन बात है, मरने वाले को हर जगए यू शेप दिखाई देता है तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है? रचना, उस गाड़ी बाले का नंबर और अड्रेस मिला है क्या हुआ? सब ठीक है ना? रचना, रचना, रचना ऱरुआ रचना, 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 रचना मामी, बालू! यूओधी। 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 स्सक्षाओपश हुआ है झाल हमेश हहलो हलो रमे यह मैं उसका भाई बोल रहा हूं कौन बोल रहे हैए एक मिनट्स रचना तुह मेरे बैका नंबर कहां से मिला तुम्हूं से क्या बाग करना चाहती हो यह तुम्हारे भाई का नंबर है हाँ दो साल पहले वो यूएश शिफ्ट हो गया बैंक्स के OTPC नंबर पर आते हैं इसलिए चेंज नहीं किया पर तुम्हें यह नंबर कैसे मिला और वैसे भी यह मेरे भाई की भाई की मैं तो रोज आरके पूरां फ्लाइओवर से ही जाता हूँ मलिक सर्व क्या बात है आपको कुछ दिखाना है क्या है एनी प्रॉब्लम मेरे साथ आईए रचना हर बात के हद हो दिया आखेर हुआ क्या है बताओ तो कहा हो तुम्हें असे मार दिया क्या तुमने ही उस आरके पूरां फ्लाइओवर से ब्लॉक सटा के यूटन लिया था वो बच्ची तुम्हारी बाजासे मर गई तुमने असे मार दिया अरे कौन सा एक्सिजेंट कौन सी बच्ची मुझे कुछ भी नहीं पता तुमने लाल जाकेट में अपने भाई की बाईक से फ्लावर क्रॉस किया था मैंने ट्रापिक क्यामरा में देखा है वो तुम हो मैंने कभी सोचा नहीं था देते हैं मैंने नहीं सोचा रचनाप मैं सालों से उस फ्लावर से आता जाता हूं लेकिन आज तक मैंने कोई डिवाइडर नहीं हटाया सर इस गाड़ी को ध्यान से देखिए हां इसने लाल जैकेट पहनी है और कुछी देर बाद ऑपजिट लेन से लोटने वाली गाड़ी को देखिए देखा आपने डिवाइडर को हटाते वक्त तुमने मेरी शकल देखे क्या वहाँ पर नहीं देखा लेकिन तो फिर तुम कैसे कह सकती हो कि मैं नहीं किया है वो रोज हजारों लोग गुजरते हैं वहाँ से उपर चड़ने वाली बाइक और उतरने वाली बाइक दोनों अलग है उस दिन भाई की बाईक को सर्विसिंग के लिए देना था मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं गराज नहीं जा पाया मैंने बाईक को पिक करने के लिए मेकानिक को फ्लाइओवर पर ही बुला लिया जब फ्लाई वर के दूसरे साइट की फुटिज देखी, तब मैंने नोटिस किया, सर सेम वेहिकल, सेम कलर, सेम मॉडल, बस रिजिस्ट्रेशन नमबरा लगे, अरे इंजिन में से बहुत आवाज आ दी, अच्छे चेक करना, अच्छा वाट्सेप करना, उसके बाद हमने आई की बाइक लेकर वहां से निकल गया, बस इतना ही हुआ था, तो तुमने डिवाडर ब्लॉक्स नहीं हटाए थे ना, क्यों हटाओंगा, मैं लाइफ में सीधा चलने वाला इंसान हो रचना, मैं यूटर नहीं लेता, तुम्हें एक मौका देती हूँ, कल तक मुझे पत अधित्या, अधित्या, प्लीज मत खुलो, दर्वासा मत खुलो, अधित्या, अधित्या, कौन है? अधित्या, कौन है, अधित्या, कौन है? आजो, आजो! भाईया, वे में ले बाट प्रेंट, चलो, जल्दी! जी मैडम हलो, हलो रचना हलो, हलो हलो रचना, मैंने जो अड्रेस दिया है वो गलत है, उस लाल जैकेट वाले ने ब्लॉक्स नहीं हटा है सर, मैं जानती हो कि ये आदमी वो नहीं है तुम्हें कैसे बता? वो लाल जैकेट वाला मेरा दोस्त है हम दोने एक ही ओफिस में काम करते है ओ माई गोड सर, सर, मुझे आपकी मदद चाहिए रचना, क्या हुआ, बात क्या है? सर, आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे लेकिन, लेकिन मेरे दोस्त की जिननी की खत्र में है, सर वो उसे मार देगी, सर अब मेरी मदद कीज़े, सर तुम घपड़ाओ मत, मैं आप याद हूँ आगे से लेफ्ट ले लो रितिश, येस क्यों है? अरे हमें लेफ्ट जाना है हलो, कौन है घर में? जवाब दो रशना, रितेश मेरे साथ है, मैं वहीं आ रहा हूँ बाई क्या आप मुझे बदाएंगे कि क्या हुआ है? जिस दिन तुम्हारी वाइफ और बेटी का एक्सिडेंट हुआ था उस दिन किसी ने फ्लाइवर पर डिवाइडर खिसका दिये थे आपके कहने का क्या मतलब है सर? क्योंकि जिस गाड़ी वाले ने ब्लॉक्स खिसका थे उसने वापस नहीं लगाए जिसकी वज़ा से तुम्हारी बीवी और बच्ची का एक्सिडेंट हुआ ऐसा हमारा मानना है रतेश हाँ, हलो, बोलो मलिक सर, जिस गाड़ी ने यूटर लिया था हमें उसका नंबर मिल गया है वक्का भाई आना येस सर, हंडेड परसंट उसका नाम और एड्रेस मुझे वाट्साइब करो येस, पेस्टाउ रतेश, हाँ 13 रतेश, मैंने तुम्हारी बीवी और बच्ची को कल रात अपने घर में देखा था आप मैं अपनी जर्ना की मौत का बडला लूँगी मैं किसी को नहीं जोडूँगी मैने इन लोगों को भी मारा मैं तुझे भी मार डालूँगी कि इसाँ कि आया कि आया घुद कि ए किस अандria कि ए सुझाए कि हम ऑने अब एन Bir अ... कॉर च्रेर न्याफ हो धिन रख सकाझ उप कर को मस्किर को निषना चाफु ल dock चाफु लुट रशना चाफु याओ जाओ मट्या जिस्ट अरता जाओ जाओ how do अल्हकु जाव जिंद यह ज़िक्जी हेने जो Blocks कि अदिता रख जी को अधिता तुम ठीको अधिता तुम ठीको बस बस जांस ले ते रहो वो यही है जोपना हो रचना वो यहीं है जल्दे निकल यह साथ वो यही है समल कर देशिया है आरामसे आदे ते तुमे कोशिते हो लोगा पापा? नेटेश नेटेश जरन? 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 मेरी पेटी तु कहो चली गयी थी? मैं कितना परेशान था सिरन के वा चुआति मैं थू कही नेचा था मैं यही तुमारा इInterसार कर र हाँ आप तुमारा गई अग्या तुमारा टाएँ तुमारे बेरा नेगास क्ता मैं ममी कहे माया तुम लोट आई तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और उसकी जान क्यों बचाई माया तुम कैसी हो माया वो जर्णा की मौत का जिम्मेदार है मैं उसे छोड़ूँगी तू अना, अदेतिया, यहां बैठो रशना, तुम अदेति को समालो मैं अबिलोन्स को फोन करता हूँ अदेतिया, अदेतिया मुझे बात करो माया एक्सिदेंट वाले तिन मैं मैं घर लोट रहा था हैलो, हैपी बात्रे कुरिया आप कहा है, आप घर क्यों नहीं आए पापा बस रास्ते में हो बेटा यहाँ पानी बहुत परस रहा है राफिक भी बहुत ज्यादा है पापा, आप मेरे लिए गिफ्ट ला रहो ना अरे-अरे-अरे, भू तो भूली गया फोन ममी को तो तरह ममी, पापा कहा हो तुम मैं ज़गना का गिफ्ट मैं आफिस में भूल के आऊ तुम बागी की शॉपिंग करो, मैं गिफ्ट लेके घर पहुचता हूं, ठीक है? ठीक है, घर जल्दी आना I'm sorry Maya, मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरी गलतिकी मज़े से मेरा पुरा परिवार महरा जाएगा अरम से Oh my God Adita कहरी साथ को वो ब्लॉक्स अटाने वाला कोई और नी बल्की निदेशी था माया, I'm really very sorry Maya मच्छो मुझे माया, माया तौरा नोबचे साथ माया, माया, मेरी सारी दुनिया, मेरे सब से, सब के सब मेरी जर्ना के साथ चुड़े हुए थे, तुमने सारे तोड़ दी माया, तुम जर्ना के कूली हो मुझे ममे छॉचए ना बिटा प्लीस पापा को मत मारो पापा ने कुछ नहीं करूगी बेटा, तुम रो मत, मैं कुछ नहीं करूगी, तुमें जिसमें खुशी मिले, मैं वहीं करूगी, बेटा, हाँ, तुमें बेटा, मैं मैं कुछ नहीं करूगी, बेटा, मैं मैं कुछ नहीं करूगी, बेटा, मैं मैं कुछ नहीं करूगी, एड़ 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 जर्ण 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 जर्णा जर्णा तुम्हें बहुत व्याद करती हैं, वो तो ये भी नहीं जानती कि वो मर चुकी है ड्यारी कहा है, ड्यारी कहा है कि रट लगाए रहती है, और मैं पहाने बनाती रहती हूँ मैं उसे क्या बता हूँ, के उसकी मौत की बज़े उसके डड़ी ही है, तुमें सिंद्ध के साथ सिंद्ध हो यही तब औरी सफ़ा है मया, मुझे छोड़के बच्चाओ मया, मया मच्चाओ मया प्लीजु बाए! मुर्क जफच़ होगा neuroscience मुर्माय, मुर्माय! जना.. जना जना मेक जनिहें जना मुर्माइ़ जरीको जना! झाल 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 झाल